अस्सलाम वालेकुम, my self Moazzam Ali. आज हम डिस्कस करेंगे what is content writing. तो सबसे पहले Content writing के लिए ज़रूरी है कि हमें पहले ये पता हो कि what is content. तो कंटेंट को जानने के लिए हम देखते हैं कि कंटेंट होता क्या है। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में एक चीज़ बताई थी कि कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन या कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही है, यानी कि इंफॉर्मेशन या description about anything is called content. कोई भी चीज़, कोई भी ऐसी वीडियो, कोई भी ऐसी इमेज, कोई भी ऐसा टेक्स्ट जो आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है वो हमारा कंटेंट होता है। अब बात यह है कि Content writing करनी कैसे है, या Content writing से लोग कितनी अर्निंग कर रहे हैं। आजकल वैसे बड़ी हाइप है Content writing की, आर्टिकल राइटिंग की, ब्लॉग राइटिंग की। तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि content writing, blog writing and article writing ये सारी एक ही चीज़ों के नाम है, ठीक है। लोगों को नहीं पता इस बात का। जो बंदा कंटेंट राइटर है वो आर्टिकल राइटर भी होता है, जो आर्टिकल राइटर है वो ब्लॉग राइटर भी होता है, जो ब्लॉग राइटर है वो कंटेंट राइटर भी होता है। यानी कि ये सारी चीज़ें एक ही हैं। अब देखते हैं कि इसको करते हैं कैसे हैं, इसका फ़ायदा क्या है, इसका नुकसान क्या है, या जो आजकल कंटेंट राइटर कर रहे हैं, Content writing कर रहे हैं लोग, वो कैसे कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमारे पास Content writing में ज़रूरी होता है कि हमारा एक मेन टॉपिक हो। मेन टॉपिक से मुराद क्या है, वो मेन कीवर्ड जिसके अगेंस्ट आपने अपना कंटेंट लिखना है। हमेशा याद रखिएगा जो मेन कीवर्ड होता है या मेन टॉपिक होता है वो आपको हमेशा क्लाइंट प्रोवाइड करता है, आप अपने खुद से नहीं लिखते, क्योंकि आप, आप Content writing कर रहे होते हैं किसी और के लिए, तो वो आपको बताता है कि भाई मैंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे लिखना है, मैंने वेब डेवलपमेंट पे लिखना है, मैंने वेब प्रोग्रामिंग पे लिखना है, जिस पे भी लिखना है। तो आपका जो मेन टॉपिक होगा वो हमेशा आपको क्लाइंट प्रोवाइड करेगा, आपने उसके अगेंस्ट लिखना है। अब क्लाइंट, पहला सबसे स्टेप ये है आपके पास टॉपिक होना चाहिए। Content writing में सबसे पहले टॉपिक होना चाहिए। टॉपिक के बाद दूसरा स्टेप जो है वो ये है कि how to collect data, how to collect data. अब बात बार बार सुनिएगा कि मैं ये कह रहा हूँ how to collect data, मैं ये नहीं कह रहा how to write data. बात याद रखिएगा हमेशा, जो Content writing आजकल कर रहे हैं पाकिस्तान में, इंडिया में, या ये जो एशिया, एशियन कंट्रीज़ हैं, इसमें जितने भी लोग Content writing कर रहे हैं वो खुद नहीं लिखते, ठीक है। Content writing के लिए खुद नहीं लिखा जा सकता, क्योंकि इंग्लिश जो है वो हमारी नेटिव लैंग्वेज नहीं है। हमने उर्दू में अच्छा लिख सकते हैं, पंजाबी में अच्छा लिख सकते हैं, ठीक है, अरबी में जो मतलब कि जिनकी जो भी नेटिव लैंग्वेज है वो उसमें अच्छा लिख सकते हैं। इसी वजह से जो हमारे मुसन्नफ़ हैं या हमारे जो भी नावल निगार हैं या ड्रामा निगार हैं, जैसे मसूद अनवर हो गए, ठीक है, मुस्तंसर हुसैन तारड़ हो गए, इशफाक अहमद साहब हो गए, ये सब लोग नावल निगार थे, ये हमारे उर्दू के राइटर्स थे, ठीक है। अब जो उर्दू के राइटर्स थे उस, उन्हों, उन, उन्हें हमें, हमने इशफाक अहमद कह दिया या मुस्तंसर हुसैन कह दिया। इसी तरह जो इंग्लिश के राइटर्स थे उसे हमने शेक्सपियर कह दिया। अब that doesn't mean कि ये लोग कम पढ़े हैं या ये लोग मतलब कि लिखना नहीं जानते। बात ये है कि Content writing हम इस चीज़ को कह रहे हैं कि हमारा जो इंग्लिश में कंटेंट है, यानी कि जो वेबसाइट पर कंटेंट आता है या ब्लॉग होता है, आर्टिकल होता है, वो हमेशा या ज़्यादातर इंग्लिश में होता है। तो हर बंदे की अपनी एक ज़ुबान होती है, हर मुल्क की अपनी ज़ुबान होती है, तो हर बंदा अपनी जो नेटिव लैंग्वेज होता है, मादरी ज़ुबान होती है, उसमें लिखता है।
तो Content Writing के लिए आपको इंग्लिश आना ज़रूरी है। तो अगर आपने खुद से Content Writing करनी है तो आप नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि ये हमारी नेटिव लैंग्वेज नहीं है। हम ये मैक्सिमम मैक्सिमम कितना लिख लेंगे खुद से, एक लाइन लिख लेंगे, तीन लाइनें लिख लेंगे, पांच लाइनें लिख लेंगे, ठीक है। एज अ पाकिस्तानी हमारा हमारी इंग्लिश या इधर तक ही है कि Quaid Azam is the founder of Pakistan, it is my book, it is English book, बस इंग्लिश इधर आके हमारी ख़त्म हो जाती है। तो हम इंग्लिश में नहीं लिख सकते। हाँ, हम इंग्लिश में चेंज कर सकते हैं, इंग्लिश में कलेक्ट कर सकते हैं, लिख नहीं सकते। Content Writing जितनी भी आज के लोग कर रहे हैं, जितने भी पैसे कमा रहे हैं, वो खुद नहीं लिखते, वो डाटा कलेक्ट करके लेते हैं, ठीक है। ये बात पहले आपको क्लियर करनी ज़रूरी है कि डाटा आपने कलेक्ट करना है, डाटा आपने लिखना नहीं है, ठीक हो गया। उसकी रीज़न ये है कि हम लिख ही नहीं पाते। अब जिस बंदे का मतलब कि फाइवर फाइवर पे या अपवर्क पे अकाउंट है, फाइवर पे अगर लेवल टू का अकाउंट है उसका या लेवल वन का अकाउंट है, तो उसको रोज़ के बीस या पच्चीस आर्टिकल लिखना पड़ते हैं। अब मुझे ये बात समझाएं कि बीस या पच्चीस आर्टिकल एक दिन में अगर इंसान खुद लिखता है तो वो कैसे लिखता है? It is not possible, ठीक है। वो सारे क्या करते हैं, वो डाटा कलेक्ट करके उसको चेंज करते हैं, उसको जो भी उसमें करनी होती है चेंज वगैरह अपडेशन करके वो क्लाइंट को दे देते हैं और वो उसको एक्सेप्ट कर लेता है, ठीक हो गया। अब इसके लिए टूल्स हैं, यानी कि आपने अगर प्लेजरिज्म चेक करना है, आपने कंटेंट लेना है, लिखना है, तो आपने टूल्स के थ्रू लिखना है। अब कंटेंट कैसे लेना है, क्यों लेना है, वो सारा हम जो भी इसके बाद हम अपना एक Content Writing का कोर्स इंट्रोड्यूस करा रहे हैं Corvit Systems Faisalabad में, उसमें हम आपको सारे इसके टिप्स एंड ट्रिक्स बताएंगे कि आपने as a professional content writing content writer कैसे काम करना है। तो सबसे पहले कलेक्ट डाटा, डाटा कलेक्ट करना है, उसके बाद डाटा को हमने चेंज करना है। अब ये सारे काम करने कैसे है ये मैं आपको कोर्स में बताऊंगा। अपने कंटेंट को चेंज करना है, कंटेंट को चेंज करने के बाद आपने टूल पे चेक करना है कि इसका प्लेजरिज्म कितना है, ये आई ए डिटेक्शन कितनी है, इसमें यही कितना आ रहा है, ये सारा कुछ हमने रिमूव करके सारा। अब एक चीज़ देखी जाए, जो आपका क्लाइंट है उसने कंटेंट आपका कैसे चेक करना है, उसने भी थ्रू टूल ही चेक करना है। तो अगर टूल कह रहा है कि भाई it is a human writing, it is plagiarism free, तो that's mean your content is okay, ठीक है। अब Content Writing और SEO राइटिंग ये दो अलग चीज़ें हैं। Content Writing का मतलब होता है कि इसमें आपने रैंकिंग वगैरह नहीं करनी है, आपने कंटेंट लिख दिया, अगले बंदे की सरदर्द है उसको रैंक करे ना करे, ठीक है। लेकिन जब आप SEO राइटिंग पे काम कर रहे होते हो तो उसमें आपने अपने कीवर्ड्स लगाने होते हैं, अपना कीवर्ड स्टफिंग देखनी होती है ना हो, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो आपने देखने होते हैं कि आपने अपना SEO राइटिंग करनी है। तो Content Writing में सबसे पहला स्टेप होता है क्लाइंट आपको टॉपिक देगा, उसके बाद आपने उस टॉपिक के अगेंस्ट डाटा कलेक्ट करना है। डाटा कलेक्ट करने के बाद उसमें थोड़ी सी चेंजेस करनी है, अपडेशन करनी है। ये जितना भी प्रोसीजर हम करेंगे इसमें किस कहीं भी किसी भी स्टेप में हम खुद नहीं लिखेंगे, हम हमेशा डाटा कलेक्ट ही करेंगे, क्योंकि हम खुद लिख ही नहीं सकते। वी आर नॉट मतलब फॉरेन पर्सन कि हम लिखें, क्योंकि हमारी नेटिव लैंग्वेज उर्दू नहीं, इंग्लिश नहीं है, उर्दू है, तो हम इंग्लिश में अच्छा लिख ही नहीं सकते, ठीक है। जो कंटेंट राइटर या Content Writing क्लाइंट चाहता है वो हम कैसे करेंगे, वो हम डाटा कलेक्ट करके कर सकते हैं, इसके अलावा हमारे पास कोई वे नहीं है। तो इंशाल्लाह।
ये मेरा ख्याल दो या चा- चार दिन में हमारा ये कोर्स लॉन्च होने वाला है, जिसमें हम content writing as a professional way में सिखाएंगे Corvit Systems Faisalabad में। तो जो भी बंदा या जो भी इस चीज़ में इंटरेस्टेड हो वो आके कोर्स को इनरोल कर सकता है और अपनी content writing स्टार्ट कर सकता है। Thank you very much.